हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आप सभी को स्वागत है B S MAHAVEER EDUCATION YouTube channel पे। अभी लेटेस्ट notification जो आया था army ग्रुप सी की पोस्ट थी 47, उसका offline सिस्टम थी, उसका offline form kaise bhara जाएगा ये देख, देखना है आज। उस form को offline अप्लाई करने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, क्या eligibility चाहिए, उसके लिए कितने रुपए पोस्टल चालान करना पड़ेगी, पूरे इस वीडियो में डिटेल्स दूंगा आज। चलिए अभी देखते हैं। देखिए ये इस नो, नोटपैड में सब कुछ पहले डिटेल्स लिख रखा हूँ। अभी जो वैकेंसी आया था AMC Center and College Lucknow recruitment था, रिक्रूटमेंट था। इसमें देखिए टोटल पोस्ट है 47। ये जो पोस्ट है टोटल है 47 पोस्ट है और स्टार्टिंग डेट है उनतीस एक दो हज़ार बाईस, उनतीस तारीख से शुरू हो चुका है, लास्ट डेट है चौदह तीन दो हज़ार बाईस। एज लिमिट है जो जनरल में आते हैं अठारह से पच्चीस साल जनरल वाले का, और एस सी एस टी के लिए पाँच साल छूट है। देखिए ये एस सी एस टी के लिए पाँच साल छूट है, ओ बी सी के लिए तीन साल। तो उन लोगों के लिए सर्टिफिकेट शो करना है, सर्टिफिकेट भी उस पर देना है। और इंडियन पोस्टल ऑर्डर जो करेंगे उन्होंने सौ रुपये इंडियन पोस्टल ऑर्डर पोस्टल ऑर्डर करने के लिए जो एड्रेस डालेंगे उसका एड्रेस वो form में बता दूंगा आपको। और आपका ये जो पोस्ट होगा ना, स्पीड पोस्ट और रजिस्टर्ड पोस्ट, ये दोनों है जो पोस्टल में सेंड करेंगे। सब कुछ डॉक्यूमेंट कलेक्शन करने के बाद इस पर स्पीड पोस्ट और रजिस्टर्ड पोस्ट होगी। कौन सा लोकेशन के लिए आप सेंड करेंगे, ये है लोकेशन। अभी चलिए form में दिखा लेता हूँ form kaise bharna है, किस तरीके से भरना है, बिना गलती करके form भरना है इसमें, क्योंकि form भरना बड़ा ज़रूरी है, इसमें ध्यान से भरना, क्योंकि इतना मेहनत करके form भरेंगे फिर आगे कुछ गड़बड़ हो जाएगी या तो रिजेक्शन हो जाएगी, दिक्कत है। ये जो 47 पोस्ट आया था वहाँ पे देखिए ये है form है उसका, देखिए form मैंने पूरे भर चुका हूँ, आपको भी बता दूंगा kaise bharna है। यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट, कौन सा पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। मैं बा-, बार्बर के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, मैं वहाँ पे बार्बर लिखा हूँ। तो आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे इस पोस्ट, इस पोस्ट जगह में पोस्ट के नाम लिखेंगे। और एक नंबर कॉलम देखिए वहाँ पे दे रखा है full, full name of block letter. जब नेम लिखेंगे ना उस पर इस बार दो ले रखा है, पहले तो हिंदी में लिखेंगे और नीचे फिर इंग्लिश में लिखेंगे। इंग्लिश में जो लिखेंगे ब्लॉक लेटर, सारे कैपिटल, कैपिटल लेटर में आपका नाम लिखेंगे।
और उस पर आपका नाम जो है ऊपर हिंदी में दे रखा है, हिंदी में भी आपको लिखना पड़ेगी। हिंदी नहीं लिखेंगे तो थोड़ा दिक्कत है, हिंदी में आप थोड़ा ध्यान से लिखेंगे। उसके बाद फादर्स नेम, फादर्स नेम ही ब्लॉक लेटर लिखेंगे, मदर्स नेम ही block letter. Date of birth, आपका जो डेट ऑफ बर्थ जो टेंथ एग्जाम में जो दिए थे उस आपका सर्टिफिकेट में जो डेट ऑफ बर्थ इशू है यही डेट ऑफ बर्थ आप वहाँ पे डालेंगे। या कि कुछ कुछ बंदे का डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट में डेट ऑफ बर्थ अलग है किसका सर्टिफिकेट में, बट जिसका टेंथ सर्टिफिकेट में जो आ, आ, आपका ये है डेट ऑफ बर्थ इशू, यही वाला नंबर आपको यहाँ पे ऐड करेंगे, अदरवाइज वहाँ पे करेंगे तो फिर दिक्कत होगी। और आपका ये जो एज करेंगे वहाँ पे लास्ट डेट है चौदह तीन दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस चौदह तीन पे माइनस करेंगे आपका डेट ऑफ बर्थ, तो उस पर जितना निकले, कितना साल है, कितना मंथ, कितना ईयर डे, तो वहाँ पे ये नोटिस करेंगे। वहाँ पे ईयर जगह पे ईयर लिखेंगे, मंथ जगह मंथ, डे जगह में डे। और कौन सा कैटेगरी आप बिलोंग करते हो, कौन सा कैटेगरी आपका जेने का जो इसे कैटेगरी होता है ना, S C S T O B C, तो आपका कास्ट लिखेंगे। मेरा जनरल है, मैं जनरल लिख रखा हूँ, आपका जो है आप लिख लेंगे। रिलीजन वहाँ पे दे रखा है और नेशनलिटी दे रखा है, आपका कौन सा नेशनलिटी सबका तो इंडियन आएगी, क्योंकि इंडियन में इंडिया में आप डालते हैं तो इंडियन आएगी। और रिलीजन किसका, हिंदू, क्रिश्चियन, मुस्लिम जो भी होता है, मेरा हिंदू है मैं हिंदू लिखा हूँ, आपका जो है आप लिखेंगे। सात नंबर पे देखिए, सात नंबर जो नोटिस दे रखा है एड्रेस, एड्रेस आपको भरना है, कौन सा एड्रेस पे आपकी कम रह रहे हो। ये देखिए मेरे परमानेंट एड्रेस है, यहाँ पे मैं लिख रखा हूँ परमानेंट एड्रेस, जैसे बी नंबर पे आता है, एक एक नंबर पे आपका टेम्परेरी एड्रेस, दो नंबर बी में है परमानेंट एड्रेस। परमानेंट एड्रेस मैंने देखा रखा हूँ बगड़ा बगड़ा पोस्ट ऑफिस और पुलिस स्टेशन जो भी है पुलिस स्टेशन में दे रखा हूँ, बिल्कुल परमानेंट एड्रेस मेरी जो है। और आधार कार्ड में जो आपका है कौन सा नंबर एड्रेस है ना, परमानेंट एड्रेस, यही वाला एड्रेस वहाँ पे शो करेंगे। ये पिन कोड है मेरी, और वहाँ पे ये एड्रेस करेंगे। वहाँ पे नीचे दे रखा है सी, तीन नंबर पे दे रखा है ईमेल नंबर, ईमेल आईडी जो है ये देखिए ईमेल आईडी वहाँ पे आपका दे रखेंगे। और मोबाइल नंबर भी आप देंगे ज़रूर उसमें। और जिस बंदे का परमानेंट अलग है और टेम्परेरी अलग है, अलग अलग भरेंगे। जिसका सेम तो वहाँ पे दे नहीं दे रखा है कहाँ पे सेम लिखने के लिए, किंतु परमानेंट और टेम्परेरी दोनों सेम है, पर दोनों जगह भरना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पे सेम लिखने के लिए कुछ है नहीं, तो दोनों जगह भरेंगे। देखिए ये वाला मैंने भर दिया, और दूसरा पेज हमको भर के दिखाता हूँ अभी। आठ नंबर देखिए इसे दे रखा है नेम ऑफ द एग्जाम जो कौन सा, जैसे मैं दे रखा हूँ कौन सा बार बार के लिए टेंथ क्वालिफिकेशन मांग रहा है, मैं टेंथ ले रखा हूँ। कौन सा उम्र साल में पास किया, 2013 में पास किया तो 2013 लिखा हूँ। उम्र कौन सा बोर्ड है तो उड़ीसा बोर्ड है तो उड़ीसा बोर्ड ले रखा हूँ। कितना परसेंट था, 51% ले रखा हूँ। डिवीजन है सेकेंड और रिमार्क में पास। नौ नंबर पे एक्सपीरियंस मांग रखा है, एक्सपीरियंस होगा तो आपको एक्सपीरियंस शो करना है। और दस नंबर, दस नंबर आपको भरना है क्योंकि जिस, जिसका पास नौकरी है उन्होंने भरेंगे, दे रखा है। ऑफिस एड्रेस जिसके पास अभी कंटिन्यू में नौकरी है ना, दस नंबर उनके लिए, नहीं तो और अब जिसके पास है नहीं तो जिसके पास है भी वो भ-, क्यों भरेंगे, है तो नौकरी क्यों भरना है, क्यों एक नौकरी पाने में कितना परेशान है उनको पता है, नहीं भरेंगे। उसके बाद देखिए डिक्लेरेशन लास्ट में देखिए सिग्नेचर कैंडिडेट, सिग्नेचर कैंडिडेट में सिग्नेचर कर रखा हूँ, फिर ले रखा है नेम, पूरे नाम इस पर डालना है, फिर नाम डाल दिया मैंने। सेल्फ अटेस्टेड जो फोटोग्राफ जैसे है, आप जो फोटो डालेंगे उसमें दो पीस, ये देखिए दो पीस इस पर देंगे आप फोटो। तो ये दोनों पीस जो आप डालेंगे जो इसमें लफाफे भरने भर के ना इस लफाफा में एक नंबर ये इसमें आपके एडमिट कार्ड आएगी और इस पर पच्चीस रुपये का वहाँ पे स्टिकर लगाना है, डाक टिकट जो होता है वहाँ पे पच्चीस रुपये का टिकट लगेगी। मेरे पास टिकट मैं आपको बताने के लिए देखिए दस रुपये वाला टिकट लगा रखा हूँ, बट आप वहाँ पे जब डालेंगे पच्चीस रुपये वाला टिकट डालेंगे तो उस पर देखिए मैं पूरा एड्रेस भर रखा हूँ, एड्रेस आपका भरना है और मोबाइल नंबर उस पर ज़रूर देना है, क्योंकि मोबाइल नंबर देंगे तो जैसे पोस्ट ऑफिस आ जाएगी आपकी एडमिट कार्ड, वो आपको उन्होंने कॉल करके बुला के दे देंगे। और ये है एड्रेस भेजने वाला है, कौन सा एड्रेस में भेजेंगे। सिग्नेचर यहाँ पे करने के बाद जैसे पैसा डालेंगे ना जो सौ रुपये होता है पोस्टल ऑर्डर भरने के लिए, इस एड्रेस में आप भरेंगे। Commandant AMC centre college Lucknow UP. Post जैसे जो सौ रुपये का भरेंगे ना पोस्टल ऑर्डर, उसका एक नंबर होता है, ये नंबर है देखिए मैंने दे रखा हूँ, आप उस पर नंबर भरें आएंगे, इसे डिपॉजिट करने के बाद जो नंबर होगा ये नंबर वहाँ पे आप एंट्री करेंगे। और कब का कौन सा डेट में आप भर रहे हो इसी डेट भी यहाँ पे नोटिस करना है। मैं आज किया था इकतीस तारीख को, इकतीस तारीख मैंने देख ले रखा हूँ। देखिए कितने कॉपी दे रहे हो लफाफा के अंदर, मेरा चार कॉपी है, मैं चार कॉपी ले रखा हूँ, चार नंबर दे लिखे हैं, जीरो फोर है वहाँ पे। और वहाँ पे और एक ये चीज़ ध्यान से देखिए, ये जो थंब लगाएंगे ना, जैसे मेल पर्सन जो है वो लेफ्ट हैंड में थंब करेंगे, वो ये वहाँ पे बता भी दिया, left thumb impression of male candidate, जो कैंडिडेट मेल है उन्होंने लेफ्ट हैंड में लगाएंगे, और जो फीमेल बंदे है वहाँ पे right thumb impression in case of female candidate, वहाँ पे बिल्कुल बता कर रखा है, आपको जूम करके बता देता हूँ। देखिए वहाँ पे देखिए left thumb impression of male candidate, right thumb impression in case of female candidate, ये हो गया। उसके बाद आपको नीचे एक सिग्नेचर करेंगे और पूरे नाम आप दिखाएं भरेंगे। और उसके बाद कैसे लफाफा भेजेंगे ये बता देता हूँ। और ये जो लफाफा भेजेंगे ये दे रखा है, लफाफा ओनली भेजेंगे स्पीड पोस्ट या तो रजिस्टर्ड पोस्ट, यही दोनों में हिसाब से ही पोस्ट करेंगे। और किसी नॉर्मल जाएगा, नॉर्मल भेजेंगे तो फिर ये आपका कैंसिल हो जाएगी, नॉर्मल कभी भी भेजेंगे नहीं इसको, इसको स्पीड पोस्ट या तो रजिस्टर्ड पोस्ट करेंगे। और इस पर ध्यान करके पच्चीस रुपये वाला डाक टिकट लगाएंगे। मैं दस रुपये लगा रखा आपको बताने के लिए, ये वाला पच्चीस रुपये वाला डाक टिकट लगाएंगे। ये है आज का वीडियो में। अब लफा में जब भर खाम भरेंगे कैसे, पहला नंबर पेज में ये रखेंगे आपके जो form का मेन पेज, उसके बाद दूसरा पेज, उसके बाद आपका जो क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट, ये एजुकेशनल सर्टिफिकेट जो भी चाहिए, देखिए आपको बता देता हूँ एजुकेशनल सर्टिफिकेट में क्या क्या चाहिए, डॉक्यूमेंट में क्या कहते हैं। पहले तो आपको देंगे टेंथ का सर्टिफिकेट या तो ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट। जो एलडीसी के लिए भरेंगे एलडीसी उनके लिए ओनली ट्वेल्थ, अदरवाइज और सारे पोस्ट के लिए टेंथ है। और उस पर बर्थ सर्टिफिकेट भी आपको दे सकते हैं, दे पाएंगे। और रेसिडेंट सर्टिफिकेट, वहाँ पे रेसिडेंस या तो और एक डोमिसाइल सर्टिफिकेट होता है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो है रेसिडेंट दोनों सेम है। आपके पास डोमिसाइल या तो रेसिडेंट देंगे, उसको आधार कार्ड की कॉपी, Indian Passport होगा तो आप पासपोर्ट भी दे सकते हैं। Caste certificate S C S T and O B C ये दोनों के लिए कंपलसरी है। ये S T S C and O B C ये दोनों के लिए कास्ट सर्टिफिकेट तीनों के लिए कंपलसरी है, क्योंकि उनके लिए पाँच साल छूट होता है एस सी और एस टी के लिए, ओ बी सी के लिए तीन साल छूट होता है। तो उन लोगों के लिए कास्ट सर्टिफिकेट जो कंपलसरी। और टू पासपोर्ट साइज फ़ोटो, ये पासपोर्ट साइज फ़ोटो जो देंगे सेल्फ अटेस्टेड, सेल्फ अटेस्टेड करके पासपोर्ट साइज फ़ोटो देंगे। और एक चीज़ ध्यान रखिए, ये जैसे form के ऊपर कैटेगरी आप लिखते हैं ना, जनरल में ले रखा, मेरे जनरल है, देखिए ये जो है जनरल में ले रखा हूँ। और एस सी एस टी जो रिजर्व कैंडिडेट में आते हैं ना, उनके लिए कुछ अलग जगह में लिखना है। लेफ्ट साइड में एक कॉर्नर में लिखना है, ये लेफ्ट साइड इस जगह में जो ये रिजर्व में आते हैं ये बंदे इस तरफ से लिखेंगे, क्योंकि आपको पता होगा जो जैसे pdf में आया था इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन में, एल वाले कलम में देखेंगे, एल वाले कलम में लिखा होगा आपको इस साइड में लिखने के लिए, ये थोड़ा ध्यान करके देखेंगे। ये अभी form पूरे हमारा भर चुका है।